ipl 2023 का दसवां मैच आज खेला जाएगा शाम को साढ़े सात बजे से Lucknow के अंदर Lucknow सुपर जायंट्स और सनराइजर्स Hyderabad के बीच। इस वीडियो के अंदर हम लोग इस मैच का पूरा प्रीव्यू आपको बताने वाले हैं, साथ में आपको कुछ हमारा जो prediction है वो भी बताने वाले हैं। पिछले वीडियोस के अंदर हमने आपको उतना ज़्यादा prediction नहीं बताया था, तो आज थोड़ा सा ज़्यादा आपको बताएंगे फटाफट से, ठीक है। तो बाकी लोगों की तरह हम आपका उतना दस पाँच तीस मिनट नहीं खाने वाले हैं, तीन चार मिनट के अंदर ही पूरा वीडियो आपको दे देंगे, उसी के अंदर सारा इन्फॉर्मेशन आपको देने की प्रयास करेंगे, इसलिए एंड तक बने रहना। वेदर के ऊपर नजर डालें तो 35 डिग्री सेल्सियस मैक्सिमम रहेगा, 20 डिग्री सेल्सियस मिनिमम टेम्परेचर रहेगा, वहीं पर ह्यूमिडिटी रहेगा 36% का। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ओस आने की संभावना उतना ज़्यादा भी नहीं है, फिर भी रात का मैच है तो सेकंड इनिंग्स में जो भी बॉलिंग करेगा उसके लिए थोड़ा सा तो दिक्कत होने वाले है। इसलिए जो भी टीम टॉस जीतेगी पिछले मैच की तरह आज भी हमें लगता है अपने पास ये एडवांटेज जरूर रखना चाहिए कि वो बॉलिंग को ही चुनेंगे। हेड टू हेड के ऊपर अगर हम लोग बात करें तो Lucknow एक नई टीम है ipl के अंदर, जैसा कि आपको पता ही है पिछली बार आए थे तो ये दोनों टीमें सिर्फ एक बार ही ipl के इतिहास में भिड़ चुके हैं, जिसमें से जीत मिली थी Lucknow को। उस मैच के अंदर Lucknow ने बनाए थे 169 रन, यानी कि 170 रन का टारगेट था। वहीं पर Hyderabad की टीम सिर्फ एक सौ सत्तावन रन ही बना पाए थे। अब जरा हम लोग बात करते हैं आज के मैच के अंदर क्या-क्या माइलस्टोन क्रिएट हो सकते हैं। kl राहुल के पास एक मौका है, अगर वो आज 83 या फिर उससे ज़्यादा रन बना देते हैं तो वो ipl के करियर में अपना 4000 रन कंप्लीट कर लेंगे। निकोलस पूरन के पास भी एक मौका है माइलस्टोन क्रिएट करने का अपने टी ट्वेंटी के करियर के अंदर, उसको 350 छक्के पूरे करने के लिए चाहिए सिर्फ वन सिक्स, यानी आज अगर निकोलस पूरन खेलते हुए एक छक्का लगा देते हैं वो अपने टी ट्वेंटी के करियर के अंदर अपना 350 छक्के पूरे कर लेंगे। मयंक अग्रवाल के पास भी एक मौका है, उसको ipl के करियर में अपना 100 छक्के पूरे करने के लिए चाहिए 9 छक्के, यानी अगर आज मयंक अग्रवाल एक बड़ी पारी खेल देते हैं और उसमें 9 छक्के लगा देते हैं तब वह भी ipl के अपने करियर के अंदर अपने 6 छक्के पूरे कर लेंगे। अब आते हैं हम लोग वीडियो के मेन पार्ट की ओर, जिसका आप लोग इंतजार करते रहते हो। पिछले मैच के ऊपर मैंने आपको बताया था कि 170 से ज़्यादा रन बनने वाले हैं। हाँ, बने हैं 170 से ज़्यादा रन, बट वैसा prediction आप लोगों के लिए काम का नहीं है। आप लोग बताओगे कि वैसा तो हर कोई भी बता सकता है, 200 प्लस बन गए थे। तो आज मैं आपको कुछ वैसा prediction नहीं बताने वाला हूँ, आज थोड़ा सा मतलब कम के ऊपर ही आपको बता करके छोड़ दूंगा, ठीक है। आज मुझे ऐसा लगता है पहले बैटिंग करने वाली टीम जो टारगेट सेट करेगी वो 160 से लेकर के 170 के बीच रहेगा। अब बात करते हैं प्लेयर्स के बारे में। मुझे लगता है कि आज kl राहुल का बल्ला थोड़ा सा चलने वाला है और वो 50 से ज़्यादा रन बनाएंगे, यानी कि एक हाफ सेंचुरी हमको kl राहुल के बल्ले से आज देखने को मिलेंगे, ठीक है। वहीं पर Lucknow की टीम के अंदर जो पहले मैच के अंदर इंपैक्ट प्लेयर के रूप में शामिल हुए थे कृष्णप्पा गौतम, तो वो भी आज कमाल कर सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है। वो छक्के लगाएंगे 2 3 4 और वो 30 से ज़्यादा रन बनाएंगे। इसके अलावा दीपक हुड्डा भी आज चल सकते हैं, बहुत ज़्यादा रन तो नहीं, लेकिन उसके बल्ले से भी हमको 3 4 2 छक्के तो देखने को मिलेंगे, ऐसा मुझे उम्मीद है। इसके अलावा भुवनेश्वर कुमार की बॉलिंग भी आज अच्छा जाने वाला है, गेंद उनका स्विंग करेगा, ऐसा हमें पूरा भरोसा है। तो आज के मैच के ऊपर तीन या फिर चार विकेट तो वो निकालेंगे ही और रन भी ज़्यादा नहीं खाएंगे। fatafat preview का अब तक हमारा दो वीडियो डल चुके हैं, आज ये तीसरा वीडियो होने जा रहा है। तो आज के वीडियो में हम लोग विनर को भी प्रेडिक्ट कर लेते हैं। तो आज के मैच में मुझे लगता है कि Lucknow ये मैच जीतने वाला है। मैं चाहता हूँ कि Hyderabad ये मैच जीते, बट लगता है कि आज का जो मैच है ना वो Lucknow की टीम जीतेगी। बस यही थे आज के मैच के ऊपर प्रीव्यू। बाकी मैंने आपको जो भी बताना था बता ही दिए हैं। इसी प्रकार से आगे इस सीरीज को हम लोग कंटिन्यू करते रहेंगे। जैसे जैसे दिन बीतेंगे हम भी आपको और बेहतरीन से बेहतरीन prediction देने की प्रयास करेंगे, साथ में और भी इसमें कुछ ना कुछ ऐड करते रहेंगे। आप लोग बस इस सीरीज़ को इसी प्रकार से सपोर्ट करते रहिए। वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करके आप हमें थोड़ा सा और उत्साहित कर दीजिए। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करके ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो पाए।